हेलो स्टूडेंट्स, हमारा प्रश्नावली 6.2 का तेरहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित अंतरालों में किस अंतराल में एफ एक्स बराबर एक्स की पावर सौ साइन एक्स माइनस एक द्वारा प्रदत्त फलन जो है वो निरंतर ह्रासमान है। तो अंतराल है हमारा जीरो से एक, पाई बटा दो से पाई, जीरो से पाई बटा दो और इनमें से कोई नहीं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।
हमें एफ एक्स का मान दे रखा है एक्स की पावर सौ प्लस साइन एक्स माइनस एक, तो हम सबसे पहले इसका एक्स के सापेक्ष करते हैं अवकलन। तो इससे एफ डैश एक्स का जो मान बनेगा वो बन जाएगा सौ एक्स की पावर निन्यानवे, साइन का अवकलन हो जाएगा कोस एक्स और एक का हो जाएगा जीरो। तो ये हमारा मान बन गया। तो अब इसके लिए हम इन अंतराल में जांच करते हैं। सबसे पहला अंतराल हमारा जो है वो है ए जीरो से एक। तो जीरो से एक अंतराल है, इसके अंदर सौ गुणा एक्स की पावर निन्यानवे जो है वो राशि जो होगी वो हमेशा पॉजिटिव बनेगी, और जीरो से एक अंतराल के अंदर कोस एक्स जो होगा वो भी पॉजिटिव ही आएगा। तो दो पॉजिटिव राशियों का गुणा हमेशा पॉजिटिव होता है, इसलिए इस अंतराल के अंदर एफ डैश एक्स जो आएगा उसका मान होगा जीरो से बड़ा और फलन जो होगा वो वर्धमान बनेगा। अब हमारे पास में दूसरा अंतराल जो है वो है पाई बटा दो से पाई अंतराल। इस अंतराल में यदि हम जांच करें तो एफ डैश एक्स के लिए सौ की पावर जो है सौ गुणा एक्स की पावर निन्यानवे, ये राशि तो हमेशा धनात्मक ही बनेगी, लेकिन कोस एक्स जो है वो क्या बनेगा, पाई बटा दो से पाई अंतराल जो है उसके अंदर कोस एक्स का जो मान होगा वो हम देखते हैं कि क्या बनता है। जैसे पाई बटा दो से पाई अंतराल है तो ये नब्बे से लेकर के एक सौ अस्सी अंतराल हो गया, तो इसमें हम कोई एक अंतराल ले लेते हैं, जैसे कि मान लो पाँच पाई बटा दो है। पाँच पाई बटा दो को हम लिख सकते हैं पाई माइनस पाई बटा दो। ये हमने मान लिया कि 150 डिग्री का कोण है कोई, तो ये बनेगा पाँच पाई बटा छः, इसे लिख सकते हैं पाई माइनस पाई बटा छः। तो अब देखो कि कोस एक्स जो है वो क्या बनता है, कोस पाई माइनस पाई बटा छः। तो कोस पाई माइनस थीटा जो होता है वो कोस थीटा के बराबर ही होता है, और कोस थीटा का मान जो होगा वो कोस पाई बटा छः के लिए आएगा धनात्मक मान। तो इसलिए इस अंतराल में भी ये मान जो होगा वो वर्धमान बनेगा। तो एफ डैश एक्स जो होगा वो इस अंतराल में भी बड़ा बन जाएगा जीरो से, तो इस अंतराल में भी फलन जो होगा वो वर्धमान बनेगा। और तीसरा अंतराल हमारा है जीरो से पाई बटा दो। जीरो से पाई बटा दो अंतराल जो है इसके लिए एफ डैश एक्स जो है इसमें ये पहला मान जो है सौ और एक्स की पावर निन्यानवे ये पॉजिटिव बनेगा, और दूसरा मान जो कोस एक्स है वो भी जीरो से पाई बटा दो अंतराल में हमें पता है पॉजिटिव ही होता है, इसलिए ये भी बनेगा धनात्मक ही बनेगा।
तो दो पॉजिटिव अंतराल है, इसलिए एफ डैश एक्स की वैल्यू जो होगी वो जीरो से बड़ी आएगी और फलन जो होगा इसमें भी वर्धमान बन जाएगा। लेकिन हमें प्रश्न में पूछा क्या गया है कि किस अंतराल में फलन जो है वो ह्रासमान है, तो ह्रासमान तो इनमें से किसी में नहीं है, इसलिए हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। ये इसका हमारा आंसर हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन चौदहवां है कि एफ एक्स बराबर x square plus a x plus एक, अंतराल हमारे पास में एक से दो, इस अंतराल में फलन जो है वो निरंतर वर्धमान है, तो हमें इसके लिए ए की वैल्यू ज्ञात करनी है कि किस मान हो ए का कि ये फलन जो है वो निरंतर वर्धमान हो। तो सबसे पहले एफ डैश एक्स का मान निकालो, ये आएगा टू एक्स प्लस ए, क्योंकि फलन वर्धमान है इसलिए एफ डैश एक्स की जो वैल्यू होगी वो बड़ी होगी जीरो से। तो एफ डैश एक्स जो है ये जीरो से बड़ा होगा, तो हमारे पास अंतराल है एक से लेकर के दो तक का, तो ये बन जाएगा हमारे पास में एक्स जो है इसकी वैल्यू बन जाएगी हमारी एक से लेकर के दो तक, एक से बड़ी और दो से कम। हमें करना है कि इस एक्स को इसके समान बनाना है, प्लस का ए है तो यहाँ पर एक्स की जगह पर दो एक्स है, सबसे पहले इसे दो से गुणा कर दो आप, तो ये बन जाएगा दो, दो एक्स और चार। अब इन सभी में ए जोड़ दो तो ये बन जाएगा दो प्लस ए बड़ा है दो एक्स प्लस ए छोटा है चार प्लस ए से। तो हमें ज्ञात क्या करना है कि दो एक्स प्लस ए की वैल्यू जो है वो बड़ी होनी चाहिए, तो हम इस अंतराल को लेंगे टू प्लस ए को। टू एक्स प्लस ए जो है वो है एफ डैश एक्स के बराबर, तो ये बन जाएगा two plus a greater than f dash x is less than four plus a. तो अब चूंकि एफ डैश एक्स जो है, एफ एक्स जो है वो जीरो एक से लेकर के दो अंतराल के अंदर निरंतर वर्धमान है, तो एफ डैश एक्स जो होगा उसकी वैल्यू जो होगी वो बड़ी होगी जीरो से। अब एफ डैश एक्स जीरो से बड़ा है तो ये तभी संभव हो सकता है कि जब एक्स की वैल्यू जो हो वो जीरो से लेकर के एक से लेकर के दो अंतराल के बीच में हो, और यह तभी हो सकता है कि जब टू प्लस ए का मान बड़ा या बराबर हो जीरो के। तो इसे हम ए का मान निकालें तो ये आ जाएगा ए बड़ा या बराबर है माइनस दो के। अगर ए का मान माइनस दो होगा तो यहाँ पर जब हम दो में से माइनस दो घटाएंगे तो जीरो आ जाएगा, यानी एफ डैश एक्स जो होगा वो जीरो से बड़ा बन जाएगा। और एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या है, टू एक्स प्लस ए। तो इसके अंदर ए का मान जो होगा वो दो से बड़ा हो जाएगा, इसलिए माइनस दो एफ डैश एक्स बड़ा होगा अंतराल एक से दो में, अगर ए का विशिष्ट मान है वो हो जाएगा माइनस दो। अगर ए का मान माइनस दो आता है तभी ये फलन जो है वो एक से दो अंतराल में निरंतर वर्धमान होगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मान लीजिए माइनस एक से एक, माइनस एक से एक असंयुक्त एक अंतराल आई हो तो सिद्ध कीजिए कि आई में एफ एक्स जो है वो एक्स प्लस एक बटा एक्स से प्रदत्त फलन एफ निरंतर वर्धमान है। तो हमारा जो फलन है वो है एफ एक्स बराबर एक्स प्लस एक बटा एक्स। इसका सबसे पहले हम अवकलन करते हैं तो एफ डैश एक्स का मान बनेगा, एक्स की वैल्यू हो जाएगी एक और एक्स स्क्वायर की वैल्यू बनेगी माइनस एक बटा एक्स स्क्वायर। इसको एलसीएम लें तो आएगा एक्स स्क्वायर और ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक और हमारा अंतराल है माइनस एक से लेकर के एक। तो इस वैल्यू में ना ही तो माइनस एक शामिल है और ना ही एक है। हम इसकी वैल्यू जो बीच में आएगा जीरो वो भी नहीं रख सकते क्योंकि जीरो होने पर यह राशि अनंत बन जाती है। अगर हम कोई माइनस एक और एक के बीच में राशि लें कि माइनस एक बटा दो लें या हम ले लें एक बटा दो, तो क्या होगा कि इनकी स्केयर हो रही है इसलिए इनका मान एक बटा चार बन जाएगा, चाहे प्लस का हो या माइनस का हो, स्केयर हो जाएगी इनकी। लेकिन जब इसे घटाएंगे माइनस में तो इसकी वैल्यू क्या बनेगी, हमेशा नेगेटिव आएगी, माइनस में आएगी। तो इस अंतराल के अंदर जो है एफ डैश एक्स जो है ना वो माइनस एक से लेकर के एक अंतराल में हमेशा छोटा आएगा जीरो से। तो इस अंतराल में जो फलन है वो हमारा निरंतर ह्रासमान है। तो जो हमें दिया गया है कि मान लीजिए माइनस एक से एक से असंयुक्त एक अंतराल आई है, तो असंयुक्त का मतलब हो गया कि उस अंतराल में ये नहीं है। तो हमारा आई अंतराल क्या बनेगा, वास्तविक संख्याओं में से हम माइनस एक एक को घटा देंगे। तो ये वो अंतराल है आई जिसके अंदर यानी कि माइनस एक से एक अंतराल में तो फलन जो है वो ह्रासमान है, तो फलन वर्धमान किसमें होगा, इस अंतराल को छोड़ करके बाकी बचे हुए अंतराल में। तो हमारा जो अंतराल आई है आर माइनस माइनस एक और एक, इस अंतराल में फलन एफ जो है वो निरंतर वर्धमान है। हमारा अगला प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए कि फलन एफ एक्स बराबर लॉग साइन एक्स जीरो से पाई बटा दो अंतराल में तो निरंतर वर्धमान है और पाई बटा दो से पाई में निरंतर ह्रासमान है। तो हमारा दिया गया फलन जो है वो है एफ एक्स बराबर लॉग साइन एक्स। इसका अवकलन करें तो बन जाएगा एफ डैश एक्स बराबर लॉग एक्स होता है एक बटा एक्स यानी एक बटा साइन एक्स और साइन एक्स बन जाएगा कोस एक्स, यानी कि ये बन गया कोस बटा साइन और कोस बटा साइन होता है कोट एक्स।
अब हमारे पास में जो अंतराल है जीरो से पाई बटा दो वाला, तो जीरो से पाई बटा दो अंतराल जो है इसके अंदर चतुर्थांश बनेगा पहला, फर्स्ट कोऑर्डिनेट। तो इसके अंदर कोट एक्स की वैल्यू जो होगी हमेशा बड़ी होगी जीरो से, क्योंकि पहले चतुर्थांश में सभी त्रिकोणमितीय अनुपात धनात्मक होते हैं। तो इसमें एफ डैश एक्स जो होगा वो बड़ा हो जाएगा जीरो से, इसलिए जीरो से पाई बटा दो अंतराल के अंदर फलन जो है हमारा वो वर्धमान होगा। ये हमें सिद्ध करना था। और जो दूसरा अंतराल है पाई बटा दो से पाई, ये हमारा हो गया सेकंड कोऑर्डिनेट। तो दूसरे चतुर्थांश में हमें पता है कि दूसरे में केवल साइन पॉजिटिव होता है, बाकी सभी नेगेटिव होते हैं। तो इसके अंदर दूसरे चतुर्थांश में कोट एक्स की वैल्यू जो होगी वो जीरो से कम आएगी, इसलिए एफ डैश एक्स जो होगा वो क्या बनेगा, जीरो से छोटा हो जाएगा। तो अंतराल पाई बटा दो से पाई के अंदर एफ एक्स जो है वो निरंतर ह्रासमान है। यही हमें सिद्ध करना था। हमारा अगला प्रश्न सत्रहवां है कि सिद्ध कीजिए कि फलन एफ एक्स बराबर लॉग कोस एक्स पाई बटा दो से पाई में निरंतर वर्धमान और जीरो से पाई बटा दो में निरंतर ह्रासमान है। तो फलन हमारा एफ एक्स बराबर लॉग कोस एक्स, तो सबसे पहले हम इसका करते हैं अवकलन। तो एफ डैश एक्स बराबर बन जाएगा लॉग एक्स होता है एक बटा एक्स, तो ये बन जाएगा एक बटा कोस एक्स, और कोस एक्स का होता है माइनस साइन एक्स, साइन बटा कोस हो जाएगा टेन, तो ये बन गया माइनस टेन एक्स। अब हमें पता है कि टेन एक्स जो होता है वो पहले चतुर्थांश में पॉजिटिव होता है और पाई बटा दो से पाई दूसरे में होता है नेगेटिव। लेकिन देखो पहले अंतराल हमारे पास में पाई बटा दो से पाई, तो पाई बटा दो से पाई में टेन एक्स का मान तो बड़ा आएगा जीरो से, लेकिन माइनस टेन एक्स जो होगा वो छोटा हो जाएगा जीरो से। अब माइनस टेन एक्स जब छोटा होगा जीरो से पाई बटा दो में, तो एफ डैश एक्स जो है इसका मान भी छोटा हो जाएगा जीरो से, इसलिए एफ डैश एक्स जो है वो पाई बटा दो से पाई में निरंतर टेन एक्स की वैल्यू जो है पाई बटा दो से पाई अंतराल के अंदर दूसरे चतुर्थांश में आएगा ये, तो इसमें टेन का मान होता है नेगेटिव, यानी कि टेन एक्स जो होगा वो छोटा होगा हमारा जीरो से, तो माइनस टेन एक्स जो होगा वो बड़ा हो जाएगा जीरो से। माइनस टेन एक्स का मान बड़ा होगा जीरो से, तो एफ डैश एक्स का मान भी जीरो से बड़ा बन जाएगा। तो पाई बटा दो से पाई में फलन जो है वो निरंतर हमारा वर्धमान है।
जो जीरो से पाई बटा दो अंतराल है, इस अंतराल के अंदर पहले चतुर्थांश में टेन एक्स होता है पॉजिटिव, तो टेन एक्स का मान जो होगा वो बड़ा होगा जीरो से, लेकिन माइनस टेन एक्स जो होगा वो छोटा हो जाएगा जीरो से, तो एफ डैश एक्स का मान छोटा हो जाएगा जीरो से, इसलिए इस अंतराल जीरो से पाई बटा दो के अंदर फलन जो है वो निरंतर ह्रासमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सिद्ध कीजिए कि आर में दिया गया फलन एफ एक्स बराबर x cube minus three x square plus three x minus hundred वर्धमान फलन है। तो हमारा जो फलन है वो है एफ एक्स बराबर x cube minus three x square plus three x minus सौ। तो इसका सबसे पहले हम अवकलन करते हैं तो बन जाएगा एक्स क्यूब का तीन एक्स स्क्वायर, दो आएगा गुणा में तो ये बन जाएगा छः एक्स प्लस तीन बराबर इस सौ का हो जाएगा जीरो। इनमें से हम तीन निकाल लेते हैं कॉमन, तो बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक। अब इसकी हम करते हैं गुणनखंड, तो इसका एक्स स्क्वायर का गुणा का एक, एक का गुणा करें एक से तो बनेगा एक। ऐसी दो संख्याएं ज्ञात करो जिनका गुणा तो हो एक और जोड़ने पे बने माइनस दो, तो वो हो जाएगी माइनस एक और माइनस एक, माइनस एक और एक माइनस जोड़ने पर माइनस दो बनेगा, गुणा करेंगे तो प्लस का एक बन जाएगा। अब एक्स स्क्वायर और एक्स में से हम कॉमन लेंगे तो आ जाएगा हमारे पास कॉमन एक्स, बचेगा एक्स माइनस एक, इसमें से हम माइनस एक कॉमन लेंगे तो बच जाएगा एक्स माइनस एक, तो ये बन गया तीन एक्स माइनस एक और एक्स माइनस एक, यानी कि तीन गुणा एक्स माइनस एक की होल स्क्वायर। अब एक्स माइनस एक की होल स्क्वायर बन गई, तो हमारा जो अंतराल है कि दिया गया वास्तविक फलन, वास्तविक संख्याओं के लिए फलन जो है वो निरंतर वर्धमान है। अब x का मान चाहे कोई भी हो, वास्तविक संख्याओं में कोई भी संख्या हो, प्लस की माइनस की कोई भी, ये राशि चाहे प्लस की बने या फिर बने माइनस की, स्क्वायर करने पे हमेशा प्लस की बनेगी। तो सभी x के लिए जो है ये जो राशि है तीन एक्स माइनस एक की स्क्वायर हमेशा बड़ी आएगी जीरो से, जब x की वैल्यू वास्तविक संख्याओं के लिए हो, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर होकर के राशि धनात्मक ही बनेगी। तो एफ डैश एक्स जो है उसका मान भी क्या आएगा, जीरो से बड़ा। तो जब x की वैल्यू r से होगी तो इस अंतराल में फलन जो है वो हमारा निरंतर वर्धमान होगा।